Hello guys, welcome back to my channel Aman Gkains. तो गाइस आज हम आपके बताने वाले हैं आंसर की। किसका आंसर की? आपके ए, मतलब UPSSSC re exam यानी कि वीडियो का री एग्ज़ाम यानी कि आपका आंसर की 26 जून 2023 के फर्स्ट शिफ्ट का आंसर की वीडियो का। तो इस वीडियो में आपको सही एकदम और सटीक आंसर मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन इसमें आपका क्या होगा दिया है कि विद्यालय की शोभा वही बढ़ा सकता है जो अनुशासन में रहे। यह किस वाक्य का उदाहरण है? यह किस वाक्य का उदाहरण है? मिश्र वाक्य का उदाहरण है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। जिन लोगों ने राइट डी लगाया होगा उनका राइट आंसर है। चलिए बगल वाला क्वेश्चन देखते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? तो इनमें से दंपति, दंपति क्या है कि पुल्लिंग है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। तो आप सभी अपना तो आप सभी अपना वीडियो का जो सटीक आंसर है, सही आंसर यानी कि वीडियो के पेपर का सटीक आंसर है, मिला लीजिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है, दिया गया है कि आडंबर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, यानी कि आडंबर का इनमें से पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? ऑप्शन नंबर सी दर्प, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि उद्देश्य लाख गिनती, तो इसका राइट आंसर क्या है? उद्देश्य लाख गिनती, यानी कि क्या होगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर किस विकल्प में शब्द युग्म का अर्थ भेद सही नहीं है? ऑप्शन नंबर ए अभिराम अभिराप स्थिर लगातार, ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य संयुक्त वाक्य का उदाहरण है? कौन है? ऑप्शन नंबर सी शाम हुई और गाय लौट गई, ये क्या है? संयुक्त वाक्य का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि बातजुर्बा शब्द में कौन सा उपसर्ग है? बातजुर्बा शब्द में कौन सा उपसर्ग है? ऑप्शन नंबर डी बा उपसर्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य मिश्र वाक्य है, यानी कि मिक्स वाक्य है, कौन सा है? ऑप्शन नंबर डी मैंने सुना है कि आपके देश में अच्छा राज प्रबंध है, ये क्या है? मिश्र वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है निम्न में से कौन शुद्ध मतलब शुद्ध वाक्य कौन सा है? निम्न में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी भारत में अनेक जातियां हैं, ये क्या है? सबसे शुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन दसवां नंबर दिया है बड़े बांधों का निर्माण करना अधिक जटिल क्यों होता है? बड़े बांधों का निर्माण करना अधिक जटिल क्यों होता है? ऑप्शन नंबर डी अत्यधिक शक्ति, समय तथा धन खर्च होने के कारण बड़े बांध का निर्माण करने में अत्यधिक मतलब समय लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर इलेवन आपका देखिए राइट इस, इसका आंसर, जल की मांग क्यों बढ़ती जा रही है? तो औद्योगिकरण में वृद्धि, वर्षों से बढ़ती जनसंख्या तथा कृषि में विस्तार होने से जल की मांग बढ़ती जा रही है। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस कवि की महा मतलब काव्य भाषा ब्रज है? निम्नलिखित में से किस कवि की काव्य भाषा ब्रज है? तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका right answer option number C, Maithili Sharan Gupt की काव्य भाषा ब्रज नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है हमारा, मानेश्वर क्या मानसरोवर में किस कहानीकार की कहानियां संग्रहित हैं, यानी कि उसमें है, किसमें है? मुंशी प्रेमचंद की मानसरोवर में कहानीकार। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है हमारा कि अध्यक्ष महानगर पालिका को लिखे जाने वाला शिकायत पत्र किस श्रेणी में आएगा? व्यक्तिगत श्रेणी में आएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। तो जल संचय वह है जिसमें डैश मतलब होता है, यानी कि इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, जल संचय वह है जिसमें वर्षा जल को मुख्यतः भवनों की छतों पर इकट्ठा करके भूमि में संरक्षित करके आगे काम में लिया जाता है। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, जब प्रथम वर्ष व्यंजन और दूसरा वर्ण स्वर हो, जब प्रथम वर्ण व्यंजन और दूसरा वर्ण स्वर हो तो उनके मध्य की संधि होगी, क्या होगी? व्यंजन संधि होगी। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि कबीर दास की भाषा कौन सी है? तो पंचमेल खिचड़ी, ये क्या है? कबीर भाषा मतलब कबीर दास की भाषा है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल संरक्षण का सही समास विग्रह और समास नाम क्या है? जल का संरक्षण तत्पुरुष समास। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। एक भारतीय आत्मा किनको कहा जाता है? माखनलाल चतुर्वेदी को एक भारतीय आत्मा कहा जाता है। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो सभी लोग अपने वीडियो री पेपर का यानी कि video exam UP triple S C district development officer यानी कि वीडियो का full form district development officer होता है, यानी कि विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर वीडियो का फुल फॉर्म। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है अपना, संविधान के अनुच्छेद के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी है। इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बांध का निर्माण किया जा सकता है कंक्रीट, चट्टान, लकड़ी अथवा मिट्टी से भी बांध का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के दिया गया है, प्राकृतिक, संस्कृत, अपभ्रंश, पाली इन भाषाओं में प्राचीनतम भाषा कौन सी है? संस्कृत है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंठ से उत्पन्न होने वाले वर्ण कौन कौन से हैं? कंठ से ग घ, ये क्या है हमारे कंठ से उत्पन्न होने वाले हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी रचना रचना संग्रह व्रज भाषा है? कौन सी है? रसखान रचनावली। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं हम। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है कि हम चूड़ियाँ पहन रहे हैं वाक्य की क्रिया किस काल की है? तो अपूर्ण वर्तमान काल की है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कबहुक हो यानी रैयन रह रहो गो। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर क्या है? शांत रस है। इसमें कौन सा रात है? शांत रस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा संधि विच्छेद सही है? ऑप्शन नंबर डी मध्वरी मधु प्लस अरी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित उदाहरणों में से श्रृंगार रस का उदाहरण कौन सा? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। पास ही मिलकर उगी है, बीच में पलसी ढीली है। क्या है? बीच में अलसी हटीली है। निम्नलिखित में से अपादान कारक का प्रयोग किस विकल्प में नहीं हुआ है? ऑप्शन नंबर डी पिता कार से गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, से किस कारक विभक्ति चिन्ह होता है? अपादान कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? तो इसमें पूछा है क्वेश्चन नंबर तैंतीस में श्रृंगार रस का कौन सा उदाहरण सही है? तो इसका राइट आंसर क्या है? पास ही मिलकर उगी है, बीच में अलसी हटीली, देह की पतली कमर की है लचीली, नीले फूले फूल को रस सर पर चढ़ाकर कह रही है वो छुए न यह दू हृदय का दान उसको। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का, समझौता शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा है? तो अवता। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में व्यष्टि शब्द का विलोम शब्द क्या है? समष्टि है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में कौन सा अर्थ अलंकार का एक प्रकार है? कौन सा है? रूपक अलंकार। ये आर्थक अलंकार का एक प्रकार है। निम्नलिखित में से कौन सा समास प्रकार का सही नहीं है? पर्णकुटी द्वंद्व समास, ये क्या है? सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से मौन और संपन्न शब्दों के क्रमशः सही विलोम शब्द का चयन कीजिए। तो ऑप्शन नंबर सी, मौन का मतलब क्या होता है? मुखर, और संपन्न का होता है विपन्न। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा गाइस? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त शब्द सार्थक नहीं है? ऑप्शन नंबर डी, जो बिना वेतन काम करता हो अवैतनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिथि शब्द का बहुवचन क्या है? तिथियां हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है।
कर दिया है प्रत्यु, कर दिया है प्रत्युत्पन्नति शब्द के लिए सही वाक्यांश निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी, जिसकी बुद्धि में तुरंत नई सूझ उत्पन्न हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, घर का भेदी लंका ढाए कहावत का आशय निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी, आपसी फूट से सर्वनाश होना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी वर्तनी शुद्ध है? तो आशीर्वाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठठेरा शब्द का स्त्रीलिंग निम्नलिखित में से क्या होगा? ठठेरिन होगा, ठठेरिन होगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंखों का तारा मुहावरे का अर्थ क्या है? अति प्रिय होना। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्न में से कौन से विकल्प में पर्यायवाची कोई युग्म नहीं है? कौन नहीं है? जलधि अम्बुद। यह क्या है? पर्यायवाची युग्म नहीं है, यानी जोड़ा। आगे क्वेश्चन दिया गया है, मान न मान मैं तेरा मेहमान को कहावत का आशय यानी कि मुहावरे का अर्थ क्या है? जबरदस्ती गले पड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? निम्नलिखित में से तस्मय शब्द कौन सा है? कृपा, ये क्या है? तत्सम शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या गए? निम्नलिखित में से सलाका का तद्भव रूप कौन सा है? सलाई है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वाक्य के शुद्ध रूप का कीजिए, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। वन में प्रातः काल का दृश्य बहुत ही सुह होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से तत्समय और तद्भव का कौन सा युग्म नहीं है? पौत्र पुत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, तरनी तनुजा तट कमाल तरुवर बहु छाए, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार है। ऑप्शन नंबर सॉरी कौन सा अलंकार है? रू अनुप्रास अलंकार है। तनरी तनुजा तट कमाल तरुवर बहु छाए, इस पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है। तो सभी दोस्तों से निवेदन है कि अपना वीडियो के पेपर यानी कि 26 जून शिफ्ट वन का आंसर की है, प्लीज़ इस वीडियो को देखें और अपना आंसर की मिला ले कि आप लोगों ने कितना किया है। तो इस वीडियो में आपको सही और एकदम सटीक आंसर मिलेगा, नो बकवास, एकदम सीधी आंसर मिलेगा। किस विकल्प में सभी शब्द तद्भव हैं? कौन से? ऑप्शन नंबर डी, छकड़ा काजल खेत। यह क्या है? सभी ये विकल्प क्या है? तद मतलब शब्द क्या है? तद्भव हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया हमारा, ऐसे प्रत्येक आठ को गिने जिसके ठीक पहले छह नहीं है लेकिन ठीक बाद में तीन या चार, ऐसे कितने आठ हैं?
तो इसका राइट आंसर क्या होगा गाइस? आपको कमेंट बॉक्स में आता है तो बता सकते हैं, नहीं आता तो अपने आंसर की मिला लेंगे। तो कौन से हैं? तो इसका राइट आंसर क्या होगा, चलिए देखते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी क्या होगा? दो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है? <clears throat> तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया हमारा कि नीचे दिए गए प्रश्न में एक कथन के बाद दो धारणाएं और दो दी गई हैं। धारणा एक ऐसी चीज़ है जिसे माना जाता है या लिया जाता है। आपको दिए गए कथन को सत्य मानना है और फिर निर्धारित करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा धारणा कथन के अनुसार मान्य है। उत्तर इस प्रकार हैं। कथन, हमारी अनुमति के बिना आप हमारे सॉफ्टवेयर की नकल न करें, एक सूचना है। धारणाएं, सॉफ्टवेयर की नकल करना संभव है, ऐसी चेतावनी का कुछ और तो असर होगा। तो इसका राइट आंसर क्या है? तो ये ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। यदि धारणाएं, यदि दोनों धारणाएं एक और दो अंतर्निहित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, यदि दी गई व्यवस्था से सभी ए को हटा दिया जाए तो निम्न में से कौन सा विकल्प दी गई व्यवस्था के बाएं ओर और ग्यारहवां होगा? कौन सा होगा? तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर बी यू होगा। ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है? तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में कथन दिए गए हैं और इन कथनों के बाद निष्कर्ष दिए गए हैं। निष्कर्षों को पढ़ें और फिर निर्धारित करें कि दिए गए निष्कर्षों में कौन सा सामान्य ज्ञात तथ्यों की परीक्षा करते हुए कथनों के तार्किक रूप से अनुसरण करता है। तो कथन में क्या दिया, कुछ प्रश्न उत्तर हैं, कुछ उत्तर लेखक हैं, सभी लेखक कवि हैं। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए, केवल वन और यानी कि यानी कि पहला और चौथा अनुसरण करते हैं, यानी कि कुछ लेखक उत्तर हैं और कुछ कवि उत्तर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चालीस लड़के एक पंक्ति में उतर उत्तर की ओर मुख करके खड़े हैं। अमित बाएं से ग्यारहवें स्थान पर है और दीपक पंक्ति के दाएं ओर से इक्कीस मतलब इक्कीसवें स्थान पर है। श्रेया जो पंक्ति में अमित के दाएं और तीसरे स्थान पर है, तो दीपक से दूर कितनी दूर होगी? तो दीपक से चौथे दूर होगी। ऑप्शन नंबर सी इसका है, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है हमारा कि रमा और मोहन एक विवाहित युग मुगल हैं जिसकी स्मिता और देविका नाम है, की दो बेटियां हैं। देविका की शादी अमन से हुई है जो मधु और जीवन का बेटा है। रोमिला अमन की पुत्री है, कृष्णा जो अमन की बहन है। तो सुनील से विवाहित हैं और उसके दो बेटे हैं, अनुज और अंकुर। तो अंकुर मधुर और जीवन का नाती है। अनुज और रोमिला के बीच क्या रिश्ता है? ऑप्शन नंबर फुफेरे ममेरे भाई बहन का।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, निम्नलिखित संख्या श्रृंखला के प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आना चाहिए? तो ऑप्शन नंबर ए 182 यानी बयासी, एक सौ बयासी आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, 90 की एक कक्षा में जहाँ लड़कियों लड़कों के से दोगुनी है, जिधर ऊपर से चौदहवें स्थान पर हैं, यदि सीधर श्रीधर से दस लड़कियां आगे हैं तो इसके बाद रैंक में कितने लड़के हैं? छब्बीस लड़के हैं। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, प्रश्न आकृति के छूटे हुए भाग को पहचाने और दी गई उत्तर आकृतियों में उसका चयन कीजिए। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या है? तो इसका right answer option number B होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दिया गया है सरकार की इस नीति से महिलाओं को काफ़ी फायदा हुआ है। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी, यदि अनुमान निश्चित रूप से सत्य है अर्थात यह गद्यांश के दिए गए तथ्यों का सीधे अनुसरण करता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए पुरुषों की तुलना में अधिक वेतन दिया जाना चाहिए, क्योंकि ऑप्शन नंबर बी, यदि आपको लगता है कि अनुमान निश्चित रूप से असत्य है अर्थात यह दिए गए तथ्यों का खंडन करता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि यहाँ कृत्रिम भाषा से अनुवादित कुछ शब्द दिए गए हैं। एग्नोसरिया का अर्थ पोनोसियस स्पाइडर, रिलिसिया का अर्थ पोइसोनियस स्नैक, एनगोस्टरी का अर्थ है ब्राउन स्पाइडर। तो किस शब्द का अर्थ ब्लैक विंडो स्पाइडर हो सकता है? तो किसका हो सकता है? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, यानी कि एग्नोसोस्वीट्रिबियम, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ कृत्रिम भाषा से अनुवादित कुछ शब्द दिए गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी क्लेबीर, ऑप्शन नंबर काबिलवीर, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए शब्दों को अर्थपूर्ण क्या दिया गया है? दिए गए शब्दों को अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित करें। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, दो चार एक पाँच तीन, दो चार एक पाँच तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द दूसरे स्थान पर आएगा यदि शब्दों को वर्णानुक्रम में व्यवस्थित किया जाए? तो इसका राइट आंसर क्या है? अरेस, ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, वह आकृति उत्तर आकृति ज्ञात कीजिए जो प्रश्न आकृति में सन्निहित है, यानी कि दिया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या है? Option number B, option number B क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि पी का अर्थ है प्लस क्या दिया है भाग है और क्यू का अर्थ है इनटू यानी गुणा, आर का अर्थ है प्लस, एस का अर्थ है माइनस, तो पैंतालीस क्यू तीस पी दस आर बारह एस पंद्रह का मान क्या होगा? तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी एक सौ बत्तीस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि प्लस का अर्थ है घटाना, यदि प्लस का अर्थ है घटाना, माइनस का अर्थ है भाग गुणा और एक्स का अर्थ है जोड़, तो परसेंटेज का अर्थ गुणा है। इन सूचनाओं के आधार पर बाईस प्लस अठारह माइनस तैंतीस परसेंट पाँच का मान क्या क्या होगा? माइनस साठ होगा। इसका right answer option number D इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, चार सदस्य पी क्यू आर और एस वाले एक परिवार के बारे में कुछ जानकारी निम्नलिखित है। पी एक वयस्क पुरुष है और उसके दो बच्चे हैं। पी क्यू पी का दामाद है, आर क्यू का साला है। परिवार में सिर्फ एक जोड़ा है, तो पी की पुत्री कौन है? इसका राइट आंसर क्या है? <clears throat> यस है, पी की पुत्री यस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दी गई उत्तर आकृतियों में प्रश्न आकृति का सही जल प्रतिबिंब चुने, तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। <clears throat> निम्नलिखित प्रश्न के चार संभावित उत्तर दिए गए हैं। उत्तर के रूप में सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। निकटतम स्टेशन पर जाएंगे और रेलवे अधिकारियों को उन सभी के बारे में सूचित करेंगे जो आपने देखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, यदि किसी भाषा में G R A P H I C S को I Q I I C C M J H E R के रूप में कोडित किया जाता है, तो उसी कोड में एच ओ एम ई या होमलेस को कैसे कोडित किया जाएगा? तो कैसे? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। जे एल ओ बी जलोबंदर, क्या दिया है? जलोबंदर, ऑप्शन नंबर इसका ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीवार की घड़ी बारह घंटे में दो मिनट आगे बढ़ जाती है, जबकि टेबल घड़ी हर छत्तीस घंटे में दो मिनट पीछे हो जाती है। तो दोनों मंगलवार दोपहर बारह बजे ठीक सेट की गई हैं। अगली बार जब दोनों एक ही सही समय दिखाती हैं तो वह होगा दोपहर बारह बज के एक सौ पैंसठ, मतलब दोपहर बारह बजे एक सौ पैंतीस दिनों के बाद।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न के चार संभावित उत्तर दिए गए हैं। उत्तर के रूप में सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। तो इसका राइट आंसर क्या है? चपाती लेंगे, उस पर बुरा चेहरा बनाएंगे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। विनम्रता से कहेंगे कि खाना बहुत अच्छा है या और आप पहले ही बहुत खा चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन,
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस? निर्देश प्रश्न संख्या पचहत्तर एवं छिहत्तर, नीचे दी गई जानकारी को पढ़िए पढ़िए, ठीक है, और उसके बाद दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो आठ मित्र A B C D E F G और एच एक वृत्त में केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं। बी जी और डी के बीच बैठा है। एच बी के एच बी के बच्चे तीसरे तीसरे और ए के दाएं ओर, यानी कि एच बी के बाएं से तीसरे और ए के दाएं और दूसरे स्थान पर बैठा है। सी ए और जी ए के बीच बैठा है और बी और ई एक दूसरे के विपरीत नहीं बैठे हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो गाइस इसका right answer option number C होगा। क्या होगा? Option number C, E F और डी के बीच बैठा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि समस्या आकृतियों के यूनिट में आकृति टू, ठीक है, से एक क्या दिया है, निश्चित संबंध रखती है। इसी प्रकार उस आकृति में से एक आकृति का दूसरी यूनिट में समस्या आकृति के संबंध में आपको उत्तर आकृतियों के सेट में से यह आकृति चुननी है। प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? तो चलिए देखते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर क्या है? आकृतियों आकृतियाँ की आंसर फिगर। तो आकृतियाँ मतलब ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका राइट आंसर है, यानी प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। तो गाइस अगला दिया है कि छिहत्तर नंबर में डी के बक्से, ठीक है, डी के बाएं से तीसरा मतलब कौन है? तो डी के बाएं से तीसरा कौन है? एफ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हवाई जहाज A B C D, A B C D और डी डी पूर्व की ओर उड़ान भरते हैं। 125 किलोमीटर उड़ने के बाद विमान ए और डी दाहिनी ओर बढ़ते हैं, उड़ते हैं, ठीक है।
क्योंकि विमान बी और सी बाईं ओर उड़ते हैं। 115 किलोमीटर के बाद विमान बी और सी ने अपनी बाईं ओर उड़ान भरी, जबकि विमान ए और डी भी अपनी बाईं ओर मुड़ गए। अब हवाई जहाज ए बी सी डी क्रमशः किस दिशा में उड़ रहे हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पूर्व पश्चिम, पूर्व पश्चिम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दिया है कि मैं अपने घर से उत्तर पश्चिम दिशा में 30 मीटर और फिर दक्षिण पश्चिम दिशा में 30 मीटर चलता हूँ। इसके बाद मैं दक्षिण पूर्व दिशा में 30 मीटर चलता हूँ। अब मैं अपने घर की ओर मुड़ता हूँ। मैं किस दिशा में जा रहा हूँ? तो उत्तर पूर्व दिशा में जा रहा हूँ। ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित प्रश्न में दो कथन एक और दो हैं। आपको तथ्य करना है कि कथनों में दिया गया डेटा प्रश्न का उत्तर देने में के लिए मर्यादा पर्याप्त है। दोनों कथनों को पढ़िए। तो यम का पिता कौन है? ठीक है, यम का पिता कौन है? ए और बी का भाई है। बी की पत्नी यम की पत्नी की बहन है। यदि अकेले कथन दो में दिया गया डेटा प्रश्न का उत्तर देने के लिए पर्याप्त है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। यदि दोनों कथनों में दिया गया डेटा एक साथ भी प्रश्न का उत्तर देने के लिए पर्याप्त नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन साल पहले पति पत्नी और उनके बच्चे की औसत उम्र सत्ताईस वर्ष थी और पाँच वर्ष पहले पत्नी और बच्चे की औसत उम्र बीस वर्ष थी, तो पति की वर्तमान आयु कितनी थी? ऑप्शन नंबर ए चालीस वर्ष थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ये आपको एक प्रश्न और दो कथन दिए गए हैं। प्रश्न का उत्तर देने के लिए कौन सा कथन पर्याप्त है? प्रश्न, सूरजमुखी का रंग कैसा होता है? पीला होता है। कैसा होता है? सूरजमुखी का रंग कैसा होता है? तो इसका राइट आंसर है नीले को सफ़ेद, सफ़ेद को लाल और लाल को पीला कहा जाता है। पीले को बैगनी, बैगनी को काला, सफ़ेद को भूरा और भूरे को नारंगी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर इसका बी सही होगा। अकेले दो में दिया डेटा पर्याप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि एक पंक्ति में, एक पंक्ति में बैठे पैनल में छह सदस्यों में से ए सी के दाईं ओर और है, लेकिन बी के बाईं ओर, ई सी के बाईं ओर, डी के दाईं ओर बैठा है, डी एफ के दाईं ओर बैठा है। पंक्ति के दोनों ओर पर बैठे सदस्य ज्ञात करें। तो इसका राइट आंसर है एफ बी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो vdo re exam paper का ये 26 जून शिफ्ट वन का आंसर की है। सभी लोग अपना आंसर की मिला लें, ध्यान से मिलाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि पाँच बीस पर घड़ी की घड़ी घंटे की सुई और बीस और मिनट की सुई के बीच का कोण ज्ञात कीजिए। तो इसका राइट आंसर है चालीस डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, सात सितंबर उन्नीस सौ इकतालीस को कौन सा दिन था? सात सितंबर उन्नीस सौ इकतालीस को रविवार था। ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या गया दिया गया है कि हमें दिया गया है कथन में हमारा क्या दिया गया है, ये कथन और वो है, ठीक है, निष्कर्ष है। तो कथन में दिया गया है कि बाजार में सब्जियों की कीमतों मतलब कीमतें बढ़ रही हैं। निष्कर्ष वन दिया है सब्जियां एक दुर्लभ वस्तु बनती जा रही हैं, ठीक है, सब्जियां एक दुर्लभ वस्तु बनती जा रही हैं। दूसरा क्या दिया गया है, लोग सब्जियां नहीं खा सकते हैं, लोग सब्जियां नहीं खा सकते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी, केवल निष्कर्ष वन अनुसरण करता है, यानी कि सब्जियां एक दुर्लभ वस्तु बनती जा रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है हमारा कि पाँच सितंबर उन्नीस सौ तिरालीस उन्नीस सौ तिरानवे को निर्मला और राजू ने रविवार को अपनी क्या दिया है यादगार मनाई थी, ठीक है। तो उन्नीस सौ सत्तानवे में उनकी वर्षगांठ पर कौन सा दिन होगा, तो गुरुवार होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है अक्षर समूह के चार जोड़े दिए गए हैं जिसमें से तीन किसी प्रकार से एक जैसे हैं जबकि एक भिन्न है, तो असंगत का चयन करें। तो इसका राइट आंसर क्या है, option number A C W X और A V Z. Next question, next question दिया गया है एक स्कूल में 120 छात्रों में से पाँच परसेंट तीनों खेल क्रिकेट, शतरंज और कैरम खेल सकते हैं। यदि ऐसा होता है कि कोई भी और केवल दो खेल खेलने वाले खिलाड़ियों की संख्या तीस है, अकेले क्रिकेट खेलने वाले छात्रों की संख्या चालीस है, तो अकेले शतरंज या अकेले कैरम खेलने वाले की कुल संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर है चौवालीस है, option number A. Next question, एक कथन दिया गया है और फिर दो निष्कर्ष और दो दिए गए हैं, ठीक है, निष्कर्ष और दो दिए गए हैं। आपको कथन को सत्य मानना है, यदि यद्यपि यह वास्तविक तथ्यों से विभिन्न प्रतीत होता है। फिर दिए गए कथन की, ठीक है, फिर दिए गए कथन के संबंध में आप अपना उत्तर दे सकते हैं। तो इसमें से कौन सा निष्कर्ष अनुसरण करता है? तो ऑप्शन नंबर कथन क्या दिया है, यदि यह बुद्धिमान है तो यह परीक्षा में उत्तीर्ण होगा। तो यदि यह विद्यमान है तो परीक्षा में उत्तीर्ण होगा, ठीक है। तो निष्कर्ष मतलब निष्कर्ष कर दिया, परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए बुद्धिमान होना आवश्यक है। दूसरा, वह परीक्षा उत्तीर्ण करेगा। तो इसका राइट आंसर क्या है, केवल वन अनुसरण करता है, यदि वह मतलब परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए वह बुद्धिमान होना आवश्यक है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित प्रश्न में तीन आकृतियां एक्स वाई जेड का एक सेट है जो कि कागज़ के एक टुकड़े को मोड़ने का क्रम दर्शाता है। चित्र जेड उस तरीके को दिखाता है जिसमें मुड़े हुए कागज़ को काटा गया है। इस तीन आकृतियों के बाद चार आकृ-, चार उत्तर आकृतियां दी गई हैं, जिनमें से आपको एक ऐसी आकृति चुननी है जो आकृति जेड के खुले हुए रूप में सबसे अधिक मिलती जुलती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, चलिए देखते हैं। तो इसका right answer option number A इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कथन में दिया गया है कि क्या किस्तों पर चीज़ें खरीदना ग्राहक के लिए लाभदायक है? तर्क क्या है, हाँ, उसे कम भुगतान करना पड़ता है। नहीं, किस्तें देने से परिवार का बजट बिगड़ जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी, न तो एक और न ही दो मजबूत है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, उस आकृतियों में निम्नलिखित में से कौन सा घन प्रश्न आकृति में खुले हुए घन के आधार पर नहीं बनाया गया है? इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर बी, ये खुले घन के आधार पर नहीं बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कथन, क्या सीखना एक सतत प्रक्रिया है? तर्क, हाँ, सीखने के लिए बहुत कुछ है और हमारे पास इतना समय मतलब कम समय है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नहीं, अपने विषय में उत्तम की डिग्री प्राप्त करने के लिए सीखना बंद हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी, यदि न तो तर्क वन और न ही तर्क टू मजबूत है, यानी कि दोनों मतलब मजबूत नहीं है, सही नहीं है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वेन मतलब वेन आरेख में अक्षर की पहचान करें जो उन खिलाड़ियों को दर्शाता है जो डॉक्टर भी हैं लेकिन कलाकार नहीं है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है, यानी कि बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित आकृति में कितने त्रिभुज हैं? तो आकृति में बीस त्रिभुज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है कि डी द्वारा कौन सा अखट्टम और किस दिन दिया किया मतलब जाता है? तो इसका राइट आंसर है भाषण सोमवार। नेक्स्ट क्वेश्चन, सचिन राहुल से छः साल छोटा है, यदि उसकी आयु का अनुपात सेवन पॉइंट मतलब सेवन अनुपात नाइन है तो सचिन की आयु ज्ञात कीजिए। तो सचिन की आयु इक्कीस वर्ष है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वाद विवाद में कौन परफॉर्म करता है? तो वाद विवाद में सी परफॉर्म करता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नृत्य कौन करता है? तो नृत्य यफ करता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। आगे क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा कानून भोपाल गैस मतलब त्रासदी के तुरंत बाद लागू हुआ था? ऑप्शन नंबर सी पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के शोधकर्ता ने अदृश्य गैलेक्सी या ब्लैक गैलेक्सी की खोज की थी? इटली। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीएम मोदी ने किस राज्य में जल सन, जल जन अभियान का वर्चुअल उद्घाटन किया था? राजस्थान में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से किस राज्य में मेरो रुख मेरो सततई नई हरित पहल की शुरुआत हुई थी? सिक्किम में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, हाल ही में भारतीय मूल के अजय बंगा को निम्नलिखित में से किस स्थान का चौदहवां अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? विश्व बैंक। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, भूपेन हजारिका सेतु जिसे ढोला सदिया पुल भी कहा जाता है, निम्नलिखित में से किस नदी पर क्लित विस्तारों पर भारत का सबसे लंबा पुल है? लोहित। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा देश रामबाग से जुड़े स्थलों की पहचान कर भारत के लक्षित पर्यटन को बढ़ावा दे रहा है? श्रीलंका। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय कर दिया गया है, भारतीय सेना से निम्नलिखित किस राज्य में सबसे ऊंचा प्रतिष्ठित राजध्वज स्थापित किया गया है? जम्मू और कश्मीर में। Option number D. Next question, Bharat के निम्नलिखित में से किस राज्य में दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया गया है? कर्नाटक में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब नकद आरक्षित अनुपात C R R R B I द्वारा बढ़ाया जाता है तो यह अर्थव्यवस्था में पैसों की आपूर्ति में कमी लाएगा। Option number B. केंद्रीय मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारतीय चारागाह और चारा अनुसंधान संस्थान में बीज प्रसंस्करण और भंडारण सुविधा का उद्घाटन किया है? झांसी में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में बालिकाओं को उनके जीवन के विभिन्न चरणों में शर्तें रोकड़ हस्तांतरण प्रदान करने के लिए मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना शुरू की गई थी? लखनऊ में। Option number B. Next question, Uttar Pradesh सरकार के खेलो इंडिया योजना के तहत किस जिले के जिलेवार खेलों को ओढ़ी कर दिया है ओढ़ी ओ एस, ठीक है, ओ डी ओ एस एक जिला एक खेल में शामिल करने के लिए केंद्र सरकार की सहमति ली गई थी? ऑप्शन नंबर जी दस, दस जिलों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑपरेशन सद्भावना भारतीय सेना द्वारा किस केंद्र शासित प्रदेश में शुरू किया गया था? इसका राइट आंसर है लद्दाख। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में सामाजिक समानता का अर्थ क्या है? समाज के सभी वर्गों के लिए समान अवसर। ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से राज्य में विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप स्थित है? असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शरीर की सबसे छोटी हड्डी है? रकाब स्पे कर दिया स्टेपीज। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व मौखिक स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे 2023 में कब मनाया गया था? 20 मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाफिंग गैस क्या है? Nitrous oxide. Option number C इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पशुपति मुहर सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल में से मिली थी? मोहनजोदड़ो स्थल से मिली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण के लिए महत्वपूर्ण है? Vitamin B twelve. Option number D इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा देश बैंकॉक थाईलैंड में A P P U Asian peri क्या है पैसिफिक पोस्टल यूनियन का प्रभार लेता है? भारत। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। मिसमी जनजाति भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य के निवासी हैं? अरुणाचल प्रदेश। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, गारो और खासी किस राज्य की सहयोगी भाषाएं हैं? मेघालय की। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रीय अनुसूचित जाति का आयोग से संबंधित है? अनुच्छेद थ्री थ्री एट यानी कि तीन सौ अड़तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटरों की नींव है? V V L S I, B V L S I. Option number A इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा पहला और सबसे बड़ा निक्षेपागार है जो वर्तमान में भारत पर कार्यरत है? N S D L. Option number D इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में पंचायतों की शक्तियों का वर्णन किया गया? अनुसूचित इलेवनवीं यानी कि ग्यारहवीं अनुसूची में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। टोडरमल और निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? मुशरिफ ए दीवान। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व प्रसिद्ध मथानिया मिर्च किस राज्य से संबंधित है? Rajasthan. Option number C. Next question, कल का दिया है कलमकारी चित्रकला का संबंध कहाँ से है? दक्षिण भारत में हाथ से रंगा हुआ सूती कपड़ा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी के दबाव की स्थिति में उगने वाले पौधों को किस नाम से जाना जाता है? जीरोफाइटस के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, चोल समाज के संस्थापक निम्नलिखित में से कौन थे? विजय का दिया है Vijayalal Chola. Option number B इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दलबा अभयारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? झारखंड में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। माई लाइफ किसकी आत्मकथा है? बिल क्लिंटन की है। ठीक है, माई लाइफ किसकी पुस्तक है यानी किसकी आत्मकथा है? बिल क्लिंटस क्लिंटन की है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, गांधी जी ने किस घटना के कारण असहयोग आंदोलन का आवंटन किया था? तो इसका राइट आंसर क्या है? तो ऑप्शन नंबर इसका कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर चौरी चौरा कांड। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कौन सा राज्य किसी भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को नहीं छूता है? तेलंगाना। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर दिया है, बिल्टर्ज शब्द किस निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? शतरंज। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। जिस जगह जिस ग्रह पर सबसे अधिक वलय है वह क्या है? शनि है। ऑप्शन नंबर डी। दुनिया की पहली स्वचालित चालक रहित ट्रेन का अनावरण किस देश में किया गया था? इसका राइट आंसर है जर्मनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर दिया है, शोषण के विरुद्ध अधिकार में कौन सा निषेध शामिल नहीं है? अस्पृश्यता का निषेध। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। छहवीं से चौदहवीं शताब्दी तक निम्नलिखित में से कौन सा सबसे शक्तिशाली महाजनपद था? मगध। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किस भारतीय व्यक्तित्व ने की थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। हाल ही में भारत के सर्वोच्च न्यायालय में मुगल, ठीक है, युगल या मुगल को किस संविधान के किस अनुच्छेद के तहत विवाह के अनुसार कर दिया है, विवाह के असुधार्य विच्छेद के आधार पर तलाक का अधिकार दिया गया? अनुच्छेद one forty two one, one forty two यानी कि अनुच्छेद एक सौ बयालीस भाग वन। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा देश उत्तरी अंटार्कटिक संधि संगठन नाटो का इकतीसवां सदस्य बन गया? फिनलैंड। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य किए, मतलब कार्य के लिए अप्पा साहेब धर्मा अधिकारी को महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार प्राप्त किया? किसे? सामाजिक कार्य के लिए। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, हाल ही में भारत द्वारा स्वार्थी नामक एक मोबाइल आर्टिलरी लोके कर है लोकेटिंग चरणबद्ध सारणी रडार प्रणाली विकसित की गई है। उस रडार का विशिष्ट प्रकार क्या है? हथियार का पता लगाने वाला रडार। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। बारह लाचा ला दर्रा निम्नलिखित में से किन दो राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों को जोड़ता है? तो ऑप्शन नंबर ए हिमाचल प्रदेश और लद्दाख को जोड़ता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, होला मोहल्ला एक त्यौहार जो योद्धाओं, बहादुरी, जीत, गौरव और निडरता के बारे में है, किस भारतीय राज्य में मनाया जाता है? पंजाब में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान अत्यधिक ताप या दबाव द्वारा रूप में परिवर्तन दर्शाती है? तो इसका राइट आंसर है कायांतरित चट्टान। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। तो आई होप आप अपने वीडियो री एग्जाम 2022, ठीक है, वीडियो री एग्जाम का पेपर का आंसर आप मिला लेंगे, यानी कि जो आपका जून 26 जून शिफ्ट या वन का ये आंसर की है आपका मिला लीजिए, आप कितना कि सही किए हैं कितना नहीं सही किए हैं। तो चलिए धन्यवाद, आपके मतलब 26 जून शिफ्ट टू वाले आंसर की में मिलते हैं।